नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त गिरीश। दोस्तों, अगर आपकी power window auto up and down feature के साथ में आती है या एंटी पिंच फीचर के साथ में आती है, तो अगर ये फीचर कभी-कभी काम नहीं करता तो उसको आपको किस तरह से एक्टिवेट करना है वो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि मेरी गाड़ी की जो power window है ये एक बार में ऊपर या नीचे नहीं जा रही है। मैंने बटन दबा के रखा है लेकिन ये वहीं पर रुक जाती है। इसी तरह से ऊपर कर रहा हूँ तो यहीं पर रुक रही है, मतलब इसको ऊपर या नीचे जाना चाहिए था। और इसका जो एंटी पिंच फीचर है वो भी काम नहीं कर रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे वो आज मैं आपको बताऊंगा। तो जो चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ दोस्तों, मारुति की सभी गाड़ियों में आप कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी की जो गाड़ी है उसके बारे में मुझे पता नहीं है, लेकिन आप करके ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि मेरी गाड़ी की जो power window है ये एंटी पिंच फीचर के साथ में आती है और ड्राइवर साइड की विंडो अप एंड डाउन भी होती है एक बार में, बट अभी जो है ये काम नहीं कर रही है, जैसा कि आपने देखा यहाँ पर। तो हमको करना क्या है, पहले तो हम इसको पूरी तरह से ऊपर कर देंगे, ठीक है। अब क्या करना है आपको, ये जो बटन है जिस पर ऑटो लिखा हुआ है आप देख रहे हैं, इसको जो है कंटिन्यू दबा के रखना है। विंडो पूरी नीचे आ गई है, फिर भी आपको दो सेकंड तक कम से कम इसको इसी तरह से दबा के रखना है, ठीक है। अब क्या करना है, इसको ऊपर करना है पूरी तरह से, ठीक है। और जो बटन है इसको ऊपर की तरफ खींच के ही रखना है दो सेकंड के लिए। अब हम चेक करते हैं कि हमारी गाड़ी की जो विंडो है वो अप एंड डाउन हो रही है या नहीं। तो मैं यहाँ एक बार प्रेस कर रहा हूँ, देखिए एक बार में नीचे आ गई है, एक बार में ऊपर चले गई है। और अगर मैं एंटी पिंच फीचर की बात करूँ तो देखिए मैं यहाँ पर जो है हाथ डाल के दिखाता हूँ आपको, तो देखिए ये फीचर भी काम कर रहा है। फिर से दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पर जो है मैंने हाथ डाला तो ये विंडो अपने आप नीचे चले गई है। तो इस तरह से आप जो है ये फीचर को एक्टिवेट कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि गलती से हम जो है ये स्विच को दो सेकंड तक दबा देते हैं ऊपर या नीचे करते समय, जिससे जो है ये फीचर डीएक्टिवेट हो जाता है। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा अगर आपकी गाड़ी में ये फीचर है तो किस तरह से इसको एक्टिवेट करना है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।